So hello friends, welcome back to another video दोस्तों, आज है फरवरी 9, आज है सेंसेक्स की weekly एकस्तारी आज है हमारा weekend का last day, तो आज market बहुत ही volatile था Nipty and bank Nipty में हमारे दो setup बने लेकिन दोनों का breakout फेल हो गया तो मैंने इसमें कोई trade का plan नहीं किया और यहाँ पर sensex में मुझे यहाँ पर trade बनता वह दिखाई पड़ा Sensex में trend line का breakout मिला तो वहाँ पर मैंने 8500 का put buy किया और उसका जो मेरा buying price था वो था 116 रुपे 20 पैसे और यहाँ पर मैंने अपना SL लगाया है 152 रुपे का मैंने अपना SL 160 रुपे कर दिया है मैं इस ट्रेड में ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ क्योंकि आज है weekly expiry sensex की sensex वैसे भी बहुत तेजी से up and down move करता है तो यहाँ पर मैं तकरिबन 500 पैसे तक का profit बनाऊंगा यानि कि मुझे यहाँ पर 50 पॉंट तक का जैसे profit देखने को मिलेगा मैं यहां से exit कर जाओंगा तो जैसे अभी trade में आगे क्या होता है झाल यहां पर मुझे 200 से सवा 200 तक का profit देखने को मिला है मैं अपने SL को कर दे रहा हूं cost to cost और यहां पर मुझे अच्छा ख़ता profit मिल गया तो ठीक है otherwise मैं cost to cost पर exit हो जाओंगा मार्केट मेरा ऐसे लेट कर दिया और मैं यहां पर cost to cost exit कर गया